कई लोग बोलते हैं कि उनका makeup करने के बाद फाउंडेशन है वो केकी हो जाता है या फिर grey हो जाता है, वो किन कारणों से होता है? नंबर वन कि आपने आपका जो सी टी एम रूटीन है वो उसको अच्छे से फॉलो नहीं किया है, यानी कि क्लीनिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजर। तो आपको हमेशा अपने फेस पर makeup करने से पहले हमेशा अपने फेस को अच्छे से क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद टोनर लगाना है, मॉइस्चराइजर लगा के अच्छे से आपको आपके फेस को हाइड्रेट करना है। मॉइस्चराइजर है दोनों स्किन टाइप्स के लोगों को लगाना चाहिए। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर लगा सकते हैं, जेल बेस्ड मॉइस्चराइजर लगा सकते हैं, बट लगा दोनों स्किन टाइप को जरूरी है, स्किप नहीं करना है। सेकंड जो है आप प्राइमर नहीं लगाते हैं, प्राइमर हमें ज़रूर लगाना चाहिए ताकि कई लोग होते हैं जिनके ये ओपन पोर्स काफ़ी होते हैं, मेरे भी हो गए हैं, तो इनको जो ब्लर कर देते हैं, पोर मिनिमाइज प्राइमर लगा सकते हैं। और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो हाइड्रेटिंग प्राइमर आप लगा सकते हैं। थर्ड में गाइस कलर करेक्टर यूज करना है और उसको ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना है। के बाद आपको फाउंडेशन लगाना है। फाउंडेशन अपने स्किन टाइप के अनुसार चूज करना है। ऑयली स्किन है तो मैट जो फाउंडेशन है यूज कीजिए और स्किन जो है ड्राई है तो डुई फाउंडेशन आप यूज कर सकते हैं। फाउंडेशन के बाद उसे ज़रूर कॉम्पैक्ट या लूज पाउडर से आपको सेट ज़रूर करना चाहिए और आपको सेटिंग स्प्रे ज़रूर यूज करना चाहिए क्योंकि जो आपका जो अपने बेस बना है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो इसके लिए आपको सेटिंग स्प्रे को इस तरह स्प्रे करके और हल्का सा फिर ब्यूटी ब्लेंडर से उसे इस तरह से, चाहे तो डायरेक्ट ब्यूटी ब्लेंडर पर भी उसको स्प्रे करके आप अपने फेस को सेट कर सकते हैं। फाउंडेशन का जो शेड है वो भी आपको आपकी स्किन टाइप के अनुसार, ये नहीं है कि आपका बहुत ज़्यादा डार्क फेस है और आप बहुत ज़्यादा लाइट लेके आ गए हैं।